जैसे कि आपने देखा कि आज काशीमीरा मासाचा पाड़ा में आज लाइट लगने वाली थी, लेकिन अनिल भोसले जाकर वहां पे रोक दिए, ऐसा आरोप राम भुवन शर्मा और वहां के रहिवासियों का है। इसी के बारे में जानने के लिए आज आप अनिल भोसले के पास आए हैं, क्योंकि उनके ऊपर कई सारे आरोप लग रहे हैं कि कहीं ना कहीं वो दलाल है, ऐसा आरोप राम भुवन शर्मा ने उनके ऊपर लगाया है। चलिए बात करते हैं अनिल भोसले से, उनका क्या कहना है इस विषय पर। आरोप लगाया जा रहा है कि आपने माशाचा पाड़ा रहिवासियों का जो लाइट बिल लगने वाला था, आपने उसे वहां पर जाकर रोका, क्या कहेंगे?
आपको सबसे पहले मैं आपका न्यूज़ मैंने देखा, इसलिए आपको मैं आ, मैं धन्यवाद देता हूँ कि आपने ये न्यूज़ लगाया। जो व्यक्ति रामभुवन शर्मा, ये रहने वाला पेंकरपाड़े का, 2012 में उत्तर भारतीय को रोड पे लाने वाला, ये खुद दलाल साठ साठ हज़ार रुपये ये लेने वाला, पक्का रूम का और पत्रे का रूम का चालीस हज़ार रुपये लेने वाला, जिसके इसके घर पे जाके लोगों ने मारा और चोर मचाए शोर। ये दलाल आरोप लगा रहा है कि बोले कि अनिल भोसले वहाँ पे दलाली कर रहे हैं। आज मासाचा पाड़ा में लाइट अनिल भोसले ने लेके गया है, आज भटपाड़ा में लाइट अनिल भोसले ने लेके गया, आज बाबली के भाट में लाइट अनिल भोसले ने गया है, आज दाचकुपाड़ा में लाइट जल रही है अनिल भोसले ने लाया है, टाटा यहाँ पे जो लाया अनिल भोसले ने लाया है। जब मैं नगर सेवक था, हजारों का तादाद में महापालिका यही दलाल ने साठ साठ हज़ार रुपये लेके दो हज़ार मतलब अपना इसमें जब राष्ट्रवादी की सत्ता थी, ये दलाल रामभुवन शर्मा टैक्स का और पक्का रूम का साठ हज़ार लेता था और हजारों लोगों ने मोर्चा निकाला। 2011 का मोर्चा में इसमें मेरे पास रिकॉर्डिंग है। और ये चोर मचाए शोर, ये आदिवासी का वाद ये है, ये आदिवासी जो अनिल सावरे है या ये है, वो लोग का कुछ ये लोगों ने ज़मीन लोगों ने उनका पैसा नहीं दिया, पहली बात। दूसरी बात है कि वहाँ पे वो ज़मीन में मट्टी का भरनी करने की वजह से वहाँ पे बोझा चढ़ गया सात बारह पे, वो सात बारह का बोझा एक क्लियर भी हो गया है। चार एकड़ को ऑलरेडी लाइट है, चार पाँच मीटर वहाँ पे लगने जा रहे हैं। वो लोगों ने उधर के रहवासियों ने वहाँ पे उसका बोझा का पैसा भरा हुआ है, इसके लिए चार एकड़ में लाइट लाने जा रहा है। इसको इलेक्शन आया है, इसको अभी कोई कुत्ता नहीं पूछता है, क्योंकि इन्होंने इतनी गंदगी की है हर जगह। यहाँ पे लूटमार करके यहाँ पे कहीं जगह पर मार खाया हुआ आदमी, ये भागा हुआ आदमी है, और वो आदमी आज यहाँ पे नेतागिरी के चक्कर में लोगों को, आदिवासी लोग और इसमें वो वाद विवाद लगाने का प्रयास कर रहा है। यहाँ पे जातिवाद का राजकारण नहीं है, लेकिन आदिवासी और उत्तर भारतीय इसमें आपस में वाद लगा के यहाँ पे राजकीय रोटी सेकने के लिए ये सब उद्योग किया जा रहा है।
आपने क्यों रोका वहाँ पे जब लाइट लग रही थी तो?
लाइट वहाँ पे उनका बोझा, वो आदिवासी लोगों का बोझा क्लियर करो, ऐसा बात चल रहा है। पुलिस में भी बात बोला हुआ है, ये जितने भी इन लोगों को जमीन का इनका इनका जिनका इन्होंने लेना देना जो भी किया है उनसे भी बोला हुआ है। बल्कि एक बोझा क्लियर हुआ है, एक बोझा क्लियर हुआ है, चार एकड़ का जो बात बोल रहे हैं उसका बोझा क्लियर हुआ है। तेरह लाख रुपए का एक डिस्प्यूट है, तेरह लाख रुपए का कोर्ट में मैटर चालू है। ये दोनों बोझा क्लियर करके जो आदिवासी और जो रहवासी, जो जमीन मालिक और रहवासी मिल के रहे और यहाँ पे वाद विवाद नहीं हुए, जातिवाद पे आपस में झगड़े नहीं हुए, ये हम प्रयास कर रहे हैं। उल्टा ये दलाल लोगों को, उत्तर भारतीयों को वहाँ पे भड़का के, आदिवासी के विरोध में भड़का के वहाँ पे झगड़े लगाने का काम कर रहा है।
और लाइट जो अभी ये उनका बोझा क्लियर करो, वो लाइट चार पाँच मीटर वो लोग लगा रहे हैं वहाँ पे, ये हफ्ते में लगेंगे, प्रोसेस चालू, इसको क्रेडिट लेना है। बल्कि बोझा इसने नहीं क्लियर किया। सुरेश पाटिल जी ने वहाँ पे जाने आने का रास्ता अभी दिया, बीस साल वहाँ पे रास्ता नहीं था, वहाँ पे पानी का बोरिंग भी हमने किया हुआ है, लाइट भी हमने लाई हुई है, वहाँ पे गाँव में काम भी हमने किए हुए, इनका कोई एक काम भी नहीं किया है। वहाँ पे सिर्फ नेतागिरी लोगों को भड़का के, अभी ये लोग का आदिवासियों का इनका डिस्प्यूट चल रहा है कई दिनों से, ये बोझा के ऊपर से, जो सात बारह पे अभी जो एक के तेरह लाख रुपए दिख रहा है, एक में और एक कुछ बोझा दिख रहा है, ये जो बोझा है उनका आदिवासियों को ये मांगा है कि हमारा जो सातपारा भी जो बोझा है वो क्लियर करके दे दो, आपको कोई प्रॉब्लम नहीं, लाइट पानी हम सब देने के लिए तैयार है।
जो आपको आरोप लगाने उसका क्या?
जो आरोप लगाने के लिए कैसा मालूम है इनका धंधा बन गया, अभी इलेक्शन आया है, इनकी दुकान चलानी है, और दुकान चलाने के लिए अभी कैसा मालूम है ये खुद ही भ्रष्टाचारी है, इसका कोई कहीं फ्लैट कहीं शॉप अगर इसका एंटी करप्शन चौकसी लगे तो ये जल जाएगा, इसका वो क्या बोलता है कहीं मंत्री लोग जैसे अंदर जाएगा तो तीन साल जामीन नहीं होगा, क्योंकि इसका ना कोई व्यवसाय है ना कोई धंधा है। और ये करोड़ों का प्रॉपर्टी, करोड़ों की फ्लैट संपत्ति इतनी सारी जमा किए हुए, पेंकरपाड़ा में ये रिक्शा चलाता था, कहाँ से आया पैसा? अब वही इसलिए बोला ना चोर मचाए शोर, ये खुद ही भ्रष्टाचारी है, ये अब दूसरे पे ब्लेम लगा रहा है। आके गांव में पूरे उत्तर भारतीयों को अगर यहाँ पे बसाने का काम, लाइट देने का काम, पानी देने का काम दो हज़ार बारह में बारह में इन्होंने किए हुए पाप वो भी हमने धोए हुए और लोगों को बसाए हुए।
जैसे कि आपने देखा, जब हमने अनिल भोसले से एक्शन का रिएक्शन जानना चाहा तो अनिल भोसले ने राम भुवन शर्मा के ऊपर आरोप लगा कर कहा, चोर मचाए शोर। जिस तरह से वो मेरे ऊपर आरोप लगा रहे हैं मैं दलाल हूँ, उल्टा राम भुवन शर्मा का क्या काम है? वो तो पहले से ये करते चले आ रहे हैं। चुनाव नज़दीक आने वाले हैं, उसका श्रेय लेने के लिए ये सब चीज़ें कर रहे हैं। वो काशीमीरा परिसर में लाइट लाने का काम अनिल भोसले ने किया है, ऐसा उनका कहना है। लेकिन कुछ लोग जो रहते थे पेंकरपाड़ा में, यहाँ पर आके दलाली करते हैं और ख़ुद हमारे ऊपर इल्ज़ाम लगाते हैं। कुछ कागजी कार्रवाई है इसलिए वो रोका गया है, वो कागजी कार्रवाई पूरा कर ले, लाइट लगाए, ये किसी को भी प्रॉब्लम नहीं होगा। अब तो ये आने वाला समय बताएगा कि रहिवासियों को इंसाफ मिलता है या नहीं मिलता। तब तक के लिए हमारे साथ में बने रहिए बाउंडर इंडिया के लिए अवधेश राय की रिपोर्ट।